सिकंदरा क्षेत्र से अपहृत अधिवक्ता की बरामदगी के लिए आठ टीमों का गठन किया गया है। सर्विलांस टीम को भी लगाया गया है, फिर भी अधिवक्ता का आठ दिन बाद भी कोई सुराग नहीं लग पाया है। मोटी रकम मांगने पर अधिवक्ता के परिवार वाले भी परेशान हैं।
फिरोजाबाद के अधिवक्ता अकरम अंसारी का सिकंदरा क्षेत्र से अपहरण होने के बाद परिवार दहशत में है। सिकंदरा क्षेत्र स्थित एक हॉस्पिटल से रिश्तेदार मरीज को देखकर लौट रहे अधिवक्ता का तीन फरवरी को अपहरण हो गया था। परिवार वाले तलाश करते फिर रहे थे। इसी बीच अपहर्ताओं का फिरौती के लिए फोन पहुँच गया। अपहरण की खबर मिलते ही परिवार के पैरों तले जमीन खिसक गई। बदमाश अधिवक्ता के परिजनों से पचास लाख से अधिक रुपए की डिमांड कर रहे हैं।
चार पाँच फरवरी को एक मुकदमा पंजीकृत किया गया था तीन सौ चौंसठ ए में अपहरण फिरौती हेतु अपहरण का, और उसमें लगातार अभी कार्रवाई चल रही है। व्यक्ति जो जिसका अपहरण हुआ है वो फिरोजाबाद का है। उसमें हमारी पुलिस की कई टीमें जगह जगह पे लगी हुई हैं, कार्रवाई कर रही है और जल्दी ही हम लोग कोशिश करेंगे उनकी बरामदगी हेतु।
पुलिस अधीक्षक नगर बोत्रे रोहन प्रमोद का कहना है कि अधिवक्ता को सकुशल बरामद करने के लिए आठ टीमों का गठन किया गया है। टीमें बदमाशों का पता लगाने में जुटी हुई हैं। सर्विलांस टीम को भी लगाया गया है। अपहरणकर्ताओं ने अधिवक्ता के परिजनों से 50 लाख से अधिक की फिरौती मांगी है। अधिवक्ता की बरामदगी के लिए टीमें अलग अलग दिशा में कार्य कर रही हैं। एमपी और राजस्थान की पुलिस से भी मदद मांगी गई है।
देखिए, फिरौती जो मांगी गई है वो करीबन पचपन लाख रुपए की मांगी गई है और जहाँ तक लोकेशन का है सवाल है, मैं अभी बता नहीं पाऊँगा क्योंकि केस का विषय है, सेंसिटिव मैटर है। इतना ही बताऊँगा कि केस में कई पुलिस टीमें लगी हुई हैं हमारी और कार्रवाई अभी चल रही है।
अगवा हुए अधिवक्ता के परिजनों के पास फिरौती का फोन आने के बाद IG A Satish Ganesh, SSP Bablu Kumar, SP city और एएसपी सौरभ दीक्षित ने टीमों का गठन किया है। अधिवक्ता के भाई सुहेल का कहना है कि भाई का अपहरण होने के बाद मां शाकरा बेगम और उनकी पत्नी रुकैया बेगम का रो रो कर बुरा हाल है। अकरम के बच्चे अकरम के बच्चे भी अपने पिता की याद में डूबे हुए हैं। Umesh Sharma, C news, Agra.